भाला दोस्तों नमस्कार आपता सुवागत करता हूं फिर से हमारे नए यूटूब वीडियो में दोस्तों आज हम लेकर आचुके ऑक्सी टेट्रासाइकलीन इंजेक्शन और ऑक्सी टेट्रासाइकलीन बोलस के बारे में जैसा कि मैंने ऑक्सी टेट्रासाइकलीन जो की यानि अगर आपकी पसु गावी रहे तब आप उनमें इस इंजेक्शन और इस बोलस का प्रियोग मत करना या एक नॉन प्रेगनेंसी सेफ नहीं है जिससे पसु के मरने के चास बहुत ही जादे बढ़ जाते हैं इसलिए आप इस इंजेक्शन का प्रियोग अपने गावी पस में मत करना और किस रोग में हम इसे कर सकते हैं जैसे आपके पसु को बुखार हो गया तो बुखार में आप इस इंजेक्शन और इस बोलस का यूज करा सकते हैं डाक्टर दोरह इस इंजेक्शन का प्रियोग होगा और पसु पालक के दोरह इस बोलस का प्रियोग होगा जो पहले हम M-shape, X-shape, Intra-shape के साथ अपने पसू में यह Oxytetras आगरी इंजेक्शन का भी प्रियोग करते हैं, Double Antibiotic का काम, साथ साथ निवोनिया में भी हम Double Antibiotic का काम करते हैं, Mastatis में हम Double Antibiotic का काम कर सकते हैं, उस Double Antibiotic में एक Antibiotic, High Antibiotic और दूसरा Low Antibiotic जो की Oxytetras आगरी नाव से आता हैं, उसे हम यूज करा सकते हैं, चाहे Mastatis हो, चाहे गना घोटी हो, चाहे निवोनिया हो, चाहे HS हो, किसी भी समस्या की, जहां आपको लगा है, लगे कि आपके पसु को Antibiotic का जरुवत है, वहां पे आप इस Antibiotic का यूज कर सकते हैं, जहां पे आपको लगे Single Antibiotic का यूज करें, नार्मल केस है, पसु के आफरा है, पसु के पेट में दर्द है, पसु का भुखार है, इस जगह आप Oxytetras आगरी इंजेक्शन का जूज कर सकते हो, केवल एक ही इंजेक्शन का, इसमें किसी भी प्रकार का Double Injection नहीं लगेगा उसके साथ साथ दोस्तों और कहां कहां पर यूज कर सकते हो, दोस्तों जहां पर भी आप कोई साभी काम कर रहे हो, तो दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसा लगा, प्लीज कमेंट सेक्सिल में जुरुवता आना, और इंजेक्शन के मार्पी है 95 रुपीस, और बोलस के मार कमेंट में जुरुवता रहे हैं वीडियो आपको हमारा कैसा लगा, और आपको अगर पशलों में किसी भी परखार की समस्या हैं, तो आप हमारे वीडियो में कमेंट करें, हम आपके लिए प्रसली वीडियो लेकर आएंगे, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही धंने मान ध यूटूब फैमली मेंबर